मेरे प्यारे देश वाचियों, पिछले वर्ष ये मार्च का ही महना था, देश ने पहली बार जनता कर्फियू शब्द सुना था, लेकिन इस महान देश की महान प्रजा की महाशक्ति का अनुभव देखिये, जनता कर्फियू पुरे विश्व के लिए एक अचरज बन गया थ अनुशासन का ये अभुद्पुर्व उधारन था, आने वाली पीडियां इस एक बात को लेकर के जरूर गर्व करेगी, उसी प्रकार से हमारे कोरोना वारियर्स के प्रती सम्मान, आदर, ठाली बजाना, ताली बजाना, दिया जलाना, आपको अंदाज नहीं है, कोरोना व ये बिना थके, बिना रुके, डटे रहे, देश के एक एक नागरिक की जान बचाने के लिए, जी जान से जूचते रहे, पिश्टली साल इस समय सवाल था, कि कोरोना की वैक्शिन कब तक आएगी, साथ को हम सब के लिए गर्व की बात है, कि आज भारत दुनिया का सबसे ब कहना है, कि घर के बड़े बुजुर्गों में वैक्शिन को लेकर जो उत्सा दिक रहा है, उसकी चर्चा मैं मन की बात में करूँ, साथियों सही भी है, देश के कोने कोने से हम ऐसी खबरे सुन रहे हैं, ऐसी तस्वीरे देख रहे हैं, जो हमारे दिल को छुजाती हैं, दिल्ली में भी 107 साल के केवल कुशन जी ने वैक्शिन की डोड ली है, हाइदराबाद में 100 साल के जय चौदरी जी ने वैक्शिन लगवाई, और सभी से अपिल भी है कि वैक्शिन जरू लगवाई, मैं ट्वीटर फेस्बूक पर भई, यह देख रहा हूं कि कैसे लोग अपने घर के बुजूर्गों को वैक्शिन लगवाने के बाद उनकी फोटो अपलोड कर रहे हैं, केरल से एक युवा, आनंद नायर ने तो इसे एक नया शब्द दिया है, वैक्शिन सेवा, ऐसे ही संदेश, दिल्ली से, शिवानी, हिमाचल से, हिमानसु, और दूसरे कई युवाओं ने भी बेजे हैं, मैं आप सभी सोताओं के इन विचारों के सरहना करता हूँ, इन सब के बीच, कोरोना से लड़ाई का मंत्र भी जरूर याद रखे, दवाई भी, कड़ाई भी, और सिरब मुझे बोलना ऐसा नहीं, हमें जीना भी हैं, बोलना भी हैं, बताना भी हैं, और लोगों को भी, दवाई भी, कड़ाई भी, इसके लिए प्रतिबद बनाते रहना है,